तो दोस्तों, south superstar Prabhas back to back कई फिल्मों को लेकर चर्चाओं में है, मगर इसके साथ साथ बाहुबली स्टार के लव लाइफ पर भी हर किसी की नजर बनी रहती है। दोस्तों, Prabhas साउथ सिने जगत के मोस्ट हैंडसम बैचलर माने जाते हैं, तो वही अदाकारा अनुष्का शेट्टी भी अभी तक कुंवारी है। इन दोनों ने कई फिल्मों में साथ काम भी किया है, मगर दोस्तों बाहुबली में इनकी जबरदस्त केमिस्ट्री ने तो पूरे देश में ही आग लगा दी थी। तभी से सुपरस्टार Prabhas का नाम तेलुगु फिल्मों की लेडी सुपरस्टार कही जाने वाली अदाकारा अनुष्का शेट्टी से जोड़ा जाता है। हालांकि दोस्तों ये दोनों ही सितारे एक दूसरे को महज अच्छा दोस्त बताते हैं, लेकिन दोस्तों इसके बावजूद इनकी जोड़ी को साथ देखने के लिए फैंस सुपर डुपर एक्साइटेड हो जाते हैं। मगर हाल ही में एक ऐसी जानकारी सामने आ रही है जिससे Prabhas और अनुष्का शेट्टी को साथ देखने वाले फैंस को एक जबरदस्त झटका लगने वाला है। जी हाँ दोस्तों, दरअसल ताजा मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो Prabhas अब जल्द ही शादी करने की प्लानिंग कर रहे हैं, मगर दोस्तों अनुष्का शेट्टी नहीं बल्कि उनकी दुल्हनिया कोई एनआरआई लड़की होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, दरअसल Tollywood.net की एक ताजा रिपोर्ट की माने तो बात है कि Prabhas अमेरिका स्थित एक सॉफ्टवेयर कंपनी के फाउंडर की बेटी संग शादी रचाने वाले हैं। ये एक अरेंज मैरिज होने वाली है जिसके लिए दोनों के परिवार के बीच बातचीत भी हो चुकी है। वही दोस्तों, इस बीच दिलचस्प बात यह है कि खुद Prabhas ने इस रिश्ते के लिए हरी झंडी दे दी है, जिसके बाद साउथ सुपरस्टार की शादी की तैयारियों के लिए परिवार जुट गया है। वही दोस्तों, रिपोर्ट्स की माने तो सुपरस्टार Prabhas अपनी अपकमिंग फिल्म radhe shyam की रिलीज के बाद घोड़ी चढ़ने की तैयारी कर रहे हैं। हालांकि अभी इस खबर पर हमें ऑफिशियल अनाउंसमेंट का इंतजार है, मगर दोस्तों चर्चा काफी तेज है कि साउथ सुपरस्टार Prabhas इसी साल शादी कर सकते हैं। दोस्तों हम आपको बता दें कि Prabhas और Pooja Hegde starrer film Radhe Shyam बस रिलीज का मुंह देख रही है। ये फिल्म बनकर तैयार है और बीते दिन ही निर्माताओं ने एक प्री टीजर रिलीज कर ऐलान किया था कि उनके इस अपकमिंग फिल्म का टीजर 14 फरवरी को रिलीज होने वाला है। लेकिन दोस्तों फिलहाल जो खबरें सामने आ रही है उसके मुताबिक Prabhas अपनी फिल्म radhe shyam के रिलीज होते ही शादी करने वाले हैं। तो Prabhas के तमाम फैंस, आप बताइए कि आप इस खबर पर क्या कहना चाहेंगे, जरूर शेयर कीजिए अपनी राय कमेंट सेक्शन में। और दोस्तों साथ ही साथ वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूले और बॉलीवुड की लेटेस्ट अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए Indian studio YouTube channel को। जय हिंद।